तो आप सब लोग को पता ही होगा कि हफते की शुरुआत में मैं आपके लिए लेकर आती हूं किसी ना किसी एक प्रोडक्ट का रिव्यू तो आज के इस वीडियो में मैं रिव्यू करने वाली हूं पायोटी ग्रीन एपल शैंपू का तो यह कुछ इस तरीके की पैकेजिंग में आता है आप देख सकते हैं और इसका जो प्राइज है वो है 159 और इसकी जो क्वांटिटी है वो है 190 एमिल तो यह जो शैंपू है यह सालफेट फ्री है मतले पैरबिन भी नहीं है इसके अंदर पल जूस चिने घास मटूक परनी प्लांट शिका काई पल ग्रिद कुमार यानिके अलोवेरा बादाम ओयल कोकोनेट ओयल और प्यूरिफाइड वॉटर तो इसमें कहीं पर भी असलफेट और पैरेबिन का किवारे में कुछ भी नहीं लिखा है मुझे लगता है कि यह आयरवेदिक रेसिपी यहां पर लिखा भी हुआ है तो कंपनी क्लेम करती है कि यह 100% प्रिटानिकल एक्स्ट्राक्ट से बना हुआ है और यह बेसिकली ओईली हेर यह ओईली स्कैल्प के लिए बना है और वैसे मेरे बाल जो है वो ड्राय है लेकिन कुछ दिनों से मेरे बाल बहुत जादा ओईली हो रहे थे तो मुझे लगा मुझे यह शैंपू आप देख सकते हैं कि इतनी क्वांटिटी जो है इसकी इतनी क्वांटिटी में और यह मुझे बहुत जादा पसंद आया है जो ड्राय जिनके ड्राय है वह इन्हें यूज मत कीजिए मुझे लगता है कि उनके लिए यह शैंपू सही नहीं होगा उनके बालों को और जादा ड्राय कर देगा मेरे बाल वैसे ड्राय हैं लेकिन कुछ दिनों से मेरे बहुत जादा ओयली हो रहे थे इसलिए मैंने इसका जो है यूज किया है और यह कहता है कि यह और गयानिकली प्योर है प्रेजर्वेटर फ्री है डर्मेटोलोजिस टेस्टेड है यानि कि का सब्सक्राइब कोई टेस्टिंग इसकी नहीं हुई है जो कि बहुत अच्छी बात है जो बायोटिक के प्रोडक्ट इसलिए इतने पसंद आते हैं क्योंकि 100% अप्योर होते हैं प्रेजर्वेटर फ्री होते हैं और जो इसकी इस शांपू की जो खुश्पू है बहुत है और जो सबसे अच्छी बात यह है कि इसके जो प्रोडक्ट्स हैं बहुत ही जादा एफोर्डबल मतलब कि अगर आप मार्केट में प्रोडक्ट्स लेने निकलेंगे तो आप देखेंगे कि बहुत जादा महंगे है बहुत पसंद है इसलिए मैं हमेशा बायोटिक के प्र सब्सक्राइब करने की जरूरत नहीं है तो यह था मेरा एक चोटा सा रिव्यू वीडियो बायोटिक ग्रीन एपल शाम्पू पर अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो प्लीज इसे लाइक जरूर कीजिए और मेरे चालल को सब्सक्राइब आप बिल्कुल भी मत भूलिए और अगर आप किसी भी प्रोड़क्ट का रिव्यू चाहते हैं तो प्लीज में जो कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताइए मैं आप से मिलूंगी आप अपने अगले वीडियो में तब तक के लिए बाबाई